दोस्तों बिस्किट इसे खाना हर कोई पसंद करता है अच्छा मान लीजे आपको भूक लगी है और आपके पॉकेट में बस पांच रुपया ही पड़ा है तो आप इस परिस्थिती में अपने भूक को मिटाने के लिए क्या खरीदेंगे भाई साब मैं तो ऐसे इस्थिती में बस पारलेजी बिस्किट ही खरीदना चाहूँगा और आप अपने भूक को मिटाने के लिए क्या खरीदेगा हमें कमेंट में ज़रू बताइएगा और अगर सुबह सुबह चाही की साथ अगर ये बिस्किट मिल जाए तो चाही की स्वाद में चार चांद लग जाते हैं तो चलिए आज देखते हैं पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा खाई जाने वाले पारलेजी कुकी को आखिर फैक्टरियों में कैसे बनाय जाते हैं और अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्क्राइब नहीं कर रखाया है तो किर्प्या करके लाल बटन को दबाकर सब्क्राइब कर लें और बगल में दिख़े बेल के आएकन को दबाकर आल का आप्सन भी सेलेट कर लें तो पारलेजी कुकी को बनाने के लिए मुख्य समगरियां होती है एडिबल ओयल, सक्कर और मैदा सबसे पहले मैदे को चान कर मिक्सिंग फ्लोर पर डालते हैं यहां हर महीने तेंती सो टन मैदा यूज होता है साथ ही ग्रैंडिंग मसीन में आगे बेशते हैं और बात करें चीनी के प्रति महीने खबत की तो वो आकड़ा होता है पंदर सुटन का अब पावर टैंक में छाना हुआ मैदा और सक्कर डालते हैं और वहीं लिक्विड टैंक में चासनी, पानी और एडिबल ओयल डालते हैं इन दोनों टैंक से होता हुआ सारा मेटेरियल पहुंचता है मिक्सिंग के लिए करीब 90 सेकंड में ये गीला आटा तयार हो जाता है और अब ये आटे के टुकड़े जाते हैं मोल्डिंग वाले सेक्शन में जहां इसके ऐसे ही छोटे छोटे पिसेज किये जाते हैं दोस्तों ये है एक मोल्डिंग मसीन जिसके हर रो में 32 साचे मौजूज होते हैं इसलिए मसीन हर बारी में घूम कर 384 बिस्किट तयार कर देती है अब यहां से ये बिस्किट पहुचते हैं सीधा बेकिंग वाले सेक्शन में जहां इन सारे कुकीज को 240 डिगरी सेल्सियस के दापमान पर पकाया जाता है और अब कुछी देर बाद ये बिस्किट बेक होकर सफेद रंग से हलके भूरे रंग में बदल जाते हैं इन कुकीज को पकाने के बाद इने थोड़ा सुखाया जाएगा जिससे कि ये कुकीज और भी ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची हो जाए तो अब अच्छी तरसे सभी कुकीज क्रिस्पी हो जाने के बाद अब बारी आती है इसके पैकिंग की तो अब biscuits के quantity के मुताबिक biscuits को छूटे बड़े packets में pack कर दिया जाता है कुछ ऐसे तो आज आपको हमें बताना है कि पाले जी के 5 रुपिय वाले packet में कितने पीज cookies आते हैं comment में जरूर बताईएगा और कर ये comment मैं आपके comment का reply जरूर दूँगा और हाँ कीजिएगा कोई अच्छा सा comment अगली वीडियो में मैं आपका नाम जरूर लूँगा तो लेते हैं पिछले वीडियो में किएगे comment में से कोई अच्छा सा comment तो legend gaming भाई लिखते हैं nice तो legend gaming भाई comment करने के लिए धन्यवाद तो आज की इस वीडियो में बस यहीं तक और हाँ लाइक कर दीजेगा अब आपके सामने दो वीडियो और दिख रहे होगी दोनों वीडियो बहुत ज़्यादा ही अच्छी है आप इस पर क्लिक करके देख सकते हैं